नमस्कार, आप सभी लोग का स्वागत है Proxima Ravi पे। आज हम खोलेंगे Jio payment bank account. Jio payment bank account किस तरह से खोलना है आपको यहाँ पे पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। सबसे पहले आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगा दीजिए। अगर आपकी बैटरी में कोई दिक्कत है तो आप अपने मोबाइल को चार्जिंग में लगा दीजिए, क्योंकि Video KYC भी आपको करनी होगी। और आपको सीधे जाना होगा jio एप्लीकेशन पे। jio एप्लीकेशन पे जाके सीधे आपको jio payment bank पे जाना होगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं Jio benefit no minimum balance required और 3.5 इंटरेस्ट रेट और सीमलेस पेमेंट। jio एप्लीकेशन पे जाके और आपको यहाँ पे दिख रहा होगा jio upi का ऑप्शन। आप अपने मोबाइल नंबर को सेलेक्ट करें, कोई भी मोबाइल, एयरटेल, बीएसएनएल, वोडाफोन, jio, आपके एरिया में जो भी कंपनी चलती है आप उससे jio payment bank account खोल सकते हैं। आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर सेलेक्ट करके फिर एसएमएस वेरिफिकेशन के लिए सेंड कर देना होगा। मोबाइल रिचार्ज करवा लीजिएगा, क्योंकि आप वाईफाई इसमें इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। वाईफाई वाले में दिक्कत आ रही थी बीच में। और यहाँ पे आप अपना 4 डिजिट का एम पिन सेलेक्ट करके या फिर यूज़ करिए आप फिंगरप्रिंट जैसा जो ऑप्शन आपको मिलेगा फ्यूचर में। इस समय मुझे ये दोनों ऑप्शन मिले हैं, एंटर योर 4 डिजिट पिन और क्रिएट एन अकाउंट। ये देखिए यहाँ पे आप दिख रहा होगा क्रिएट एन अकाउंट। मैं आपको पूरा स्लोली दिखा रहा हूँ इसमें क्या क्या ऑप्शन था मैंने, क्योंकि ये सेल्फ अपने से किया है एक आम नागरिक की तरह। पूरा इसमें आपको इन्फॉर्मेशन दिख रही होगी। तो ज़ीरो बैलेंस डिजिटल अकाउंट ये jio payment bank है और आधार से वेरीफाई होगा, आपका जो है पैन से वेरीफाई होगा। तो क्रिएट एन अकाउंट पे आपको यहाँ पे जाना होगा। क्रिएट एन अकाउंट पे जब जाएंगे आप तो आपको जो है ये देखिए फेचिंग डिटेल्स पूरा आ रहा है। आपके मोबाइल पे जो है ओटीपी जो है सक्सेसफुली जो है भेजा गया था और उसको वेरीफाई भी कर लिया गया है। यहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, jio से जुड़ी है, jio payment bank से जुड़ी हुई। अगर आपको पढ़ना हो आप पढ़ भी सकते हैं। मैंने स्क्रॉल किया था। और आपको यहाँ पे जो है आई एक्सेप्ट पे जाना होगा और Jio payment bank saving account है, यानी कि ज़ीरो बैलेंस का ये अकाउंट है। फ्री फंड ट्रांसफ़र, यहाँ पे देखिए आपको पूरा बेनिफिट दिख रहा होगा। No minimum balance requirement, higher 3.5 interest rate, free online fund transfer, UPI for transfer. आने वाले समय में इसकी जो सेवाएं हैं और भी अपग्रेड की जाएगी। Free monthly e statement, free SMS alerts, इसमें इस तरह की सेवाएं दिख रही है आपको। अब प्रोसीड पे जाइए। देखिए यहाँ पे पैन से जुड़ा हुआ इन्फॉर्मेशन आपको दिख रहा होगा, आधार नंबर मैंने इसको हाइड कर दिया है और मैं जब अब फिल कर लूँगा तो आपको जनरेट ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा और जनरेट ओटीपी पे आपको जो है क्लिक करना होगा। सेंड ओटीपी का ऑप्शन मिलेगा। ये इन्फॉर्मेशन आप हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। View U I D I consent in regional language, आप अपने क्षेत्र के अनुसार जो है रीजनल लैंग्वेज को सेलेक्ट करके सेंड ओटीपी पे क्लिक कर सकते हैं।
फिर उसके बाद जो है आप अपना कम्युनिकेशन एड्रेस भी डालिए। कम्युनिकेशन एड्रेस आपको डालना होगा, ईमेल एड्रेस भी डालना होगा। ईमेल एड्रेस डाल के जो है प्रोसीड पे आपको क्लिक करना होगा। सेम एज आधार एड्रेस, जो आपका आधार एड्रेस है उसी के अनुसार है तो आप क्लिक कर लीजिए। अगर कोई दूसरा है तो आप चेंज भी कर सकेंगे, उसमें चेंज का ऑप्शन आ जाएगा। जीमेल अकाउंट डालने के बाद जो है प्रोसीड पे आपको जाना होगा। यहाँ पे आपको फैमिली डिटेल्स के बारे में पूरा information according to your PAN, अगर आप मैरिड हैं, सिंगल है तो उसको भी सेलेक्ट कर लीजिए, तो आप अपनी वाइफ का भी नाम इसमें डाल सकेंगे। Married spouse, spouse last name, according to PAN, ये पूरे नाम होने चाहिए। और ये Video KYC में भी आपसे मांगा जा सकता है। पैन तो आपका मांगेगा ही, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है पूरा इन्फॉर्मेशन। अब ऑक्यूपेशन आपकी क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, ये पूरा ऑप्शन आपको दिख रहा है। Home maker, others, farmer, business, professional. Home maker में जो है सेविंग, ये सब दुनिया भर का आता है। अगर आप फार्मर है तो आपके में एग्रीकल्चर शो करेगा। अगर आप प्रोफेशनल है तो आपके में प्रोफेशनल फीस कुछ जैसा ऑप्शन आएगा। और अगर आपका बिजनेस है तो आप सोर्स ऑफ इनकम दिखा सकते हैं। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है, मैंने सेल्फ एम्प्लॉयड पे क्लिक किया था, ये ऑप्शन आपके सामने है। गवर्नमेंट सेक्टर सर्विस जो भी हो आप अपना इसमें ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने सेल्फ एम्प्लॉयड पे जो है सेलेक्ट किया था। सोर्स ऑफ इनकम इसमें आप बिजनेस डालिए और अप टू पचास हज़ार डाल दीजिए, खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और I am an Indian citizen filing tax return in India and no other country, इस तरह का आएगा। प्रोसीड पे आपको क्लिक करना होगा। प्रोसीड पे जाइए। थोड़ा लंबी लग रहा होगा ये वीडियो जो है लंबी होगी, क्योंकि बाद में आपको Video KYC भी देखना होगा। Add a nominee, add now पे मैंने क्लिक किया था तो उसमें पूरा ऑप्शन आपको मिला था। नहीं भी कर सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं, स्किप फॉर नाउ पे कर सकते हैं आप। इसमें मैंने वाइफ सेलेक्ट किया था, डेट ऑफ बर्थ इसमें डाला गया था। और ये देखिए Video KYC के दौरान use of front facing camera की ओरिजिनल पैन कार्ड हाथ में रखना होगा और इंटरनेट कनेक्शन जो है ओरिजिनल होना चाहिए, यानी कि आपका जो भी ऑपरेटर है उसका जो इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। और आपको जो है अलाउ लोकेशन एक्सेस भी आपको देनी होगी। अगर आपका लोकेशन एक्सेस ऑफ है तो आप अपने jio का जो एप्लीकेशन है वहाँ पे जाके आपको परमिशन ग्रांट देनी होगी।
आपको रिट्राई करते रहना होगा जब तक वो जो कनेक्ट ना हो जाए। रिट्राई करते रहिए, रिट्राई करते रहिए। और यहाँ पे लुकिंग फॉर एन एजेंट दिखाएगा ऑप्शन। एंड्रॉयड से करिए तो ज़्यादा आपको आसानी पड़ेगी, आईफोन में थोड़ा दिक्कत हो सकती है क्योंकि मेरे में थोड़ा दिक्कत हो गई थी। मेरा अकाउंट जो है मैंने एंड्रॉयड से खोला था, आईफोन में नहीं खुल रहा था, मगर बाद में एंड्रॉयड से मैंने खोला तो अपने आप खुल गया। एक दिन मैं परेशान हुआ था, मगर एंड्रॉयड में खोला तो खुल गया था। इस तरह की मुझे दिक्कत आई थी। काफ़ी मैंने पाँच दस मिनट तक ट्राई किया था एंड्रॉयड वो एंड्रॉयड से, तो उसके बाद जो है लग गया अलाउ लोकेशन एक्सेस, फिर मांगा लुकिंग फॉर एन एजेंट, इस तरह से दिखाया। फिर अचानक जो है सामने आ गया, ये आ गया सिक्सटी फाइव पोजीशन, उनतीस मिनट। बैंक अकाउंट से जुड़ी हुई इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैं आपको शॉर्ट्स में दिखा दूंगा। मैंने नीचे लिंक दे दी है, आप वहां पे जाके दे सकते हैं। ये देखिए तेरहवां पोजीशन है, पाँच मिनट में आ जाएगा। और Video KYC मेरा कंप्लीट होने वाला है और मैं उसकी वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरा Video KYC उस समय चल रहा था और कोई था नहीं, तो मेरा Video KYC कंप्लीट हो चुका है। और ये ऑप्शन मिलेगा video KYC call verification, Aadhaar और पैन वेरिफिकेशन हो चुका है और अकाउंट जनरेटेड वाला ऑप्शन आ गया।